नमस्कार मैं हूँ प्रसौन मुक्तार अंसारी की मौत हो चुकी है लेकिन उसके आतंक के किसे आज भी जहन में ताजा हैं 22 जनवरी 1997 को बनारस के कोईले का कारोबार करने वाले विश्व हिंदू परिशत के कोसा ध्यक्ष नंद किसोर रूंग्टा का अपहरण हो गया पता चला की जहरखंड से विजह नाम का कोई कोईला वैपारी आया था और बातचीत करने के बहाने रूंग्टा को गाड़ी में बैठाया और गायब हो गया पता चला की विजह कोई और नहीं बलकि खुद मुक्तार अंसारी की पत्नी का चाचा अताउर रहमान और बाबू और सिकंदर था गाड़ी के अंदर मुक्तार भी बैठा हुआ था सिवियाई की चार सीट से पता चला की मुक्तार अंसारी ने इस कांड में अताउर के साथी साहब उद्दिन के अलावा पंजाब के माफियाओं गुर्मीत सिंग हैपी जस्विंदर सिंग रॉकी प्रविंदर सिंग और फडंपी की भी मदद ली इन में से जादातर गैंग पार में मारे गए इस हत्याकांड के बाद आरोपियों का मनोबल काफी बढ़ गया गाजीपुर में 29 नौबर 2005 को महमा महमधाबाद से ततकालीन बीजेपी विदाया क्रिस्नानंद राय सहित कुल साथ लोगों को गोलियों से चलनी कर दिया गया चुनावी रंजिस के चलते इस वारदात को अंजाम दिया गया काल का चक्र देखिए एक के बाद एक करके सारे आरूपी अपने अंजाम पर पहुशते जा रहे हैं मुक्तार की पत्नी का चाचा अताउर रह्मान उर्फ बाबू उर्फ सिकंदर अपने साथी सहाब दीन के साथ फरहार है इन पर दो दो लाग का इनाम घोसित है विश्वास वर्मा विश्वास सर्मा उर्फ विश्वास नेपाली फरहार है इस पर 50,000 का इनाम घोसित है बदमास की आखरी लोकेशन नेपाल में मिली है प्रेम प्रकास सिंग उर्फ मुन्ना बजरंगी की जेल में विरोधी गैंग ने गोली मार क कर दी इसी कांड में संजीव जीवा को कोट में विरोधी गैंग ने मारा इस पर क्रिशना नंद्राय की हत्या के बाद सिखा काटने का आरोप था राकेश पांडे उर्फ हन्मान पांडे को लखनाओं में इंकाउंटर में पुलिस ने धेर कर दिया इसी मामले में आरोपी फिरदौस को मुंबई इंकाउंटर में मरा गया एजाजुल हक्त को मानसिक तनाओं से मौत हुई जो मुक्तार का बहनोई लगता था मुक्तार अंसारी की जेल में हार्ट अटेक से मौत हो गई लेकिन मुक्तार अंसारी की मौत के बाद सवाल उट रहा है कि क्या मुक्तार गैंग खत्म हो गया है तो इसका जवाब है नहीं अब आपको बताते हैं कि इस गैंग के सक्री सदस्य कौन कौन बचे हैं अपसा अताउर रह्मान सादार पूर्फ डंपी और विश्वास नेपाली यह हैं कौन हम बताते हैं आपको पहला नाम मुक्तार अंसारी के सवसुर का सगा भाई अताउर रह्मान उर्फ बाबु उर्फ सिकंदर का आता है जो अपने साथी सहाब बुद्दीन के साथ प्रा कांड में सामिल बताया जाता है सुत्रो की माने तो अताउर रह्मान उर्फ बाबु उर्फ सिकंदर नेपाल से होता हुआ बंगला देश गया लेकिन वहां भी हालात बिगड़ते देख पाकिस्तान में सिफ्ट हो गया इसकी लोकेशन कई बार दुबई में ट्रेस की गई ह अताउर रह्मान की भतीजी अफसा से मुक्तार अंसारी की साधी होई मुक्तार अंसारी की पत्नी अफसा अंसारी भी इस समय फरार है सुत्रों की माने तो कभी आवाज इन्फ्राटेक कंपनी में डिरेक्टर रही मुक्तार की पत्नी अफसा अंसारी इस कंपनी के जरिये भारी मत्रा में पैसे का वैद लिंदेन में सामिल रही बाद में इस कंपनी की बाग दोर शादाव उर्फ डंपी के हाथ में आ गई राय हत्याकांड के आरूपियों में सामिल विश्वास नेपाली जो कभी मुन्ना बजरंगी का करीबी था लेकिन मुन्ना बजरंगी के करीबी गन्ना वैपारी की हत्या कर दी जिसके बास से विश्वास नेपाली और मुन्ना बजरंगी के समंद आपस में बिगड़ गए वहीं से विश्वास नेपाली नेपाल भाग गया और सुत्रों की माने तो विश्वास नेपाली अप पुलिस का मुख्विर बन चुका है विश्वास नेपाली का नाम अतीक अहमद मुन्ना बजरंगी संजी जीवा हत्याकान के साजिस करताओं में लिया जाता है नेपाल में ठिकाना बनाए विश्वास नेपाली पर मुखतार अंसारी परिवार के लिए लाजिस्टिक एंड फंड मनेजर के तौर पर काम करने का आरोप है इस पर डबल ऐजेंट होने का भी आरोप लगता है गेंगेस्टर एक्ट साहित कई मामलों के आरोपी मुक्तार अंसारी का बड़ा बेटा बास अंसारी इस समय कासगन जेल में बंद है माना जाता रहा है कि अब अब बास गेंग की कमान समाल सकता है मुक्तार का छोटा बेटा उमर अंसारी फिलहाल जबानत पर बाहर है माना जा रहा है कि मुक्तार अंसारी गैंग पर पुलिस की कड़ाई खत्म होने के बाद बेटों के इर्द्गिर्द मुक्तार गैंग नया रूप ले सकता है लेकिन इस पूरे मामले पर राजनीतिक दबाओ किस तरीके से काम किया कैसे मुक्तार अपने आतंक का पूरा खेल खेलता रहा इस बारे में बताएंगे हमें पूर डी सीपी सैलेंद्र सिंग्ग मुक्तार अंसारी का जो भैका सामराज था चरम पे था और सरकार द्वारा जब समर्थन ऐसे माफियाओं को हो जाए तो आप समझ सकते हैं मैंने अभी आप ते का कि खुली जीप में महुदंगों में घूमता था जहां कर्फ्यू लगा है किसी की हमत नहीं को उसके प्रती कुछ बोल दे कारवाई के तो छोड़ दीजे और उस समय मैंने लाइट मशीन गन रिकवर की आज तक उत्तर प्रदेश में के वाल एक ही र जाना होगा लेकिन मुलाइम सिंग के सरकार ततकालीन अल्पमत की सरकार थी किसी भी कीमत पर इसको बचाना चाहते थे और उन्होंने अंत में हम लोग पर प्रेशर बनाया अधिकारियों प्रेशर बनाया जब कोई नहीं सुना तो आईजी रेंज जो थे उनका ट्रांसपर दियाजी रेंज का ट्रांसपर, SSP, STF हमारे थे उनका ट्रांसपर और अंत में ऐसा मोहल बनाया गया कि मुझे भी रिजाइन करना पड़ा 15 दिन बाद ही और किस तरह की सरकारें चल नहीं है कि जो माफियाओं के निर्देश पर काम कर रहे हैं तो आज मैं जीता जाकता हु कि इस तरह की सरकार अगर रहे चले तो कैसे आप जनता को रिली पहुचा होगे अगर सरकार सही नहीं चले तो अधिकारी काम नहीं कर सकता है तो मैं बाहर आके शीज को रखा जान जोखिम पर अपने डाला परिवार की जान जोखिम में डाला अगर की जान जोखिम में डाल तो सभेरेज वहां से खाली करना पड़ता था तो यह सब चीजें देखी लेकिन अब उस पे ज्यादा नहीं बोलना है यह है कि जो जैसा करता है वैसा उसको भूना पड़ता है ओपर वाले के यहां देर हैं अंधिर नहीं है 20 साल का समय लेकिन अपनी मौत मरा डर जो डर दू मुक्तार के सामराज उसकी कारप्डाली पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सुनिल गुपता ला आफिसर तिहाड जेल देव भूसर जी पूर आईपियस आफिसर और राजवी मिस्रा हमारे समवादा तक सबसे पहला सवाल यही है सुनिल गुपता जी से की कैसे कोई माफिया बिना जेल प्रसासन की मिली भगत के अपना सामराज चला सकता है सुनिल गुपता जी सुनिल गुपता जी समझना चाहते हैं कि माफिया किसको डराते हैं जनली यह माफिया जो ड्राते हैं जेल स्टाफ को तो ड्राती ड्राते हैं क्योंकि जेल स्टाफ जो है बड़ी उनकी पोजिशन बड़ी नाजुक होती है क्योंकि पॉलिटिकल प्रेशर होता है और चीजे भी होती है में यह ड्राते हैं आपने जो इनके केस में इनके खिल उसके बाद ये फिवर किया जाता है या लालाज की चक्कर में ही जिल प्रसासंसी दे इस तरह की सुझधाय देता है ये दोनों चीशे है ल्विर । जयाता गेंग स्टर जेकेंगे जैसे मैं अगर दिली की बात करूं मैंने काफिया चीज के अपर ही जातार गेंग स्टर अपनी काफ्ट को जैजादा प्रोजेक्ट करते हैं कि लोग उनको शरम आने चाहिए कि ऐसा बंदा जो है इस तैम माफिया बना हुए पर वोग को तोर के उसको करते हैं वह जील परशासर के लायल होते हैं उसको नहीं होते हैं तो उसमें सरकार क्या करेगी 24 घंटे के लिए आपके उपर CCTV फुटेज सीची टीवी कैमरे लगाए गया हैं लेकिन आप उसकी फुटेज को डिलीट कर देते हैं कैमरे को बंद कर देते हैं ऐसे में तो आपकी आपकी लाला अधिकारियों की लालची सामने आती है देखो दोनों चीज़ें लालची है और इसे मैं देखा जादा तर ना आपको यूपी के जो जिलों के बारे में जानता हूं जाद तर का मैं देखा रहा है क्योंकि जो जेलर स्टाक होता है कोई आइसी नहीं होती कि कैसे और इस जानता है जो लगता है कि लालस तो एक कारण है डर का सवाल नहीं है सवाल है कि आप कैसे लोगों के साथ काम करना चाहते हैं यह सभावी के इच्छा के उपर होता है लेकिन अगर नेता ही अपने अधिकारियों को सनचर नहीं देगा सारकार अपने अधिकारियों को सनचर नहीं देगी तो माफिया से कैसे मुकाबला करेगा हमारे साथ मौझूद है आई पीएस ओफिसर दियोभुसर जी आपने सेलेन सिंग जी को सुना किस तरीके से मुलायम सिंग की सरकार में उनको हैरेस किया गया उनको परिसान किया गया उनको नौकरी तक छोड़नी पड़ी उसके बावजूद हो कुछ नहीं कर पाए जब कि वो स्टेट जो पुलिस है वहां के पॉलिटिकल सिस्टम के अंडर काम करती है शेलेंजर सिंग का आपने एक्जामपल बहुत अच्छा एक्जामपल दिया शेलेंडर सिंग को जिस तरह से उन्होंने बोल्ड ली इनको अरेस्ट किया तमाम उनके उपर जो पोड़ था तमाम से किया जिसका ट्राइल हुआ तो दुर्भागी से सरकार बदल गई और जिस तरह से उनको हिस्पितियों का सामना करना पड़ा उनको नोकरी तक छोड़नी पड़ी मैं आप जिना में चाहूंगा ब्रजलाल वहां कर डीजी रहे थे मायाबदी ने उनको डीजी लगाया था ज इसे बहुत तारे एक्जाम्पिल है कि जिस बोल्ड ऑफिसर्स ने पॉल्टिकल जो दवाब से उनसे निकल कर का करने की कोशिशिश किये तो उनका फर्जाना उनको देना पड़ा है जो पूर्वांचर पे आते हैं बुक्तार अंसारी उनकी यहां पर सभी एक रोविन मुझे लगता है कि यह जो बारबर सब्दावली यूज होती है राविन हुड राविन हुड इसको पिंडारियों का गिरो कहना चाहिए कारण क्या है कि आप लुटे रे उड़के तो हत्यारों की फाउज खड़ी करते हैं और सरीफ इंसानों को सरीफ नागरिकों को लूट में जाना कि कुछ मुकदमों में ही उनको अभी तरड़ा हुवाट रोर खालर हैं वो तमाम की जा रही है उत्कर लिए ऑन्सी च्ट of ning सब्सक्राइब किया जाएगा सब्सक्राइब किया जाता है जी इस पूरे मामले में अभी तक क्या हो रहा है हमारे साथ राजी मिस्रा है हमारे समवादाता उन्होंने एक ऐसी बेजी है जो मुक्तार अंसारी और उनके बेटे उमर अंसारी के बीच बात चीत हुई है लेकिन उससे पहले जानते हैं किस मामले में क्या बेट है राजी मिस्रा जी बेटे दाक तु आई है एक अपने पिता को यहां बेटे से पहल रहा है और बेटे आप सब्सक्राइब बढ़ा मामला है देखे सुनिल गुप्ता साब बता रहा है कि और खुद कह रहा है कि जो वीडियो फुटेज प्रवाइट की गई और प्रसासन के अंदर से प्रवाइट की लेकिन सबसे पहले सुन लेते हैं कि क्या कह रहे हैं बातचीत अजी बाप अजावेकूम आप ठीक हैं बतल्ला ने बचा लिया पापा आप जिम्मत से रहिए चलताप सही होगा रमधान का पाक मेने आमनों को पूरी उप्राप कुछ बोलिये पापा जो जो हमसे काना आप बोलिये पटपट आप बिलकुल बहुत कम जोर हो गए आप हमने करा रहे हैं या डाली बागवाली को अटालत में हैं हम या लखनों मैं और मौसे भी दरोगान कल भी करा रहा है अगर परमेशन आजो के निकल मिल जाएगे तो कल हम मिलने आईए आप से हम अभाभी दोनों लोग हम समझ रहे हैं बापा बिल्कुल समझ रहे हैं बिल्कुल दो दिखी रहा है कि बिल्कुल जहर कसा बसार है बापा लेकिन अल्ला बहुत बढ़ा है किसी भी तरह इनमत करके बापा फूल कर लिया कर ये रोज आपके आवास सुनके जान में जान आवगे हैं बाबु आप अगर विन्हा रखते होगा तो रूर रहे हैं और बोडी तो चली जाए है आप हमें पता है कि आप बहुत हिम्मत ने कोई और रहता तो अब तक मर गया आपा आप बहुत हिम्मत से थे आप जो लोगए लेको बोडी तोल नहीं हो पारेलिवे विल्चेर पे आए हैं और बोड़े नहीं हो से आप अब आपकी रिपोर्ट तरफ कराने के लिए अप्लिकेशन दलवाया है यहां कोट में अब जन्दी बहते हरोगा वापा आपके इसी पर कुशिश किया करिये क्या कि अपनी सब बात जयत साथ से कहिए वापा हर दिना सुनिल गुपता साथ एक चीज समझना चाहते हैं कि जेल में फोन से मोबाइल से जिस तरिके से फ्रिक्वेंटली बात चीत हो रही है इतनी सक्सिति के बावजूद 24 गंटे CCTV कैमरें लगे हैं लेकिन फिर भी बात हो रही है तो क्या इस जेल प्रसाशन की तरफ से इजाज़त दी जाती है या है लों अपने तंत्र का के जरीए बात करते हैं वैसे हरेक जेल में जो है पीसी ओ लगे में कोई भी मुझिन जो है अपने हर पर आफ कर नॉमबर देते हैं जो जनली घर के लोगों कर शक्ते हैं और जहां तक के वाला केस है जैसे हम यह इनोंने यह पाचीत सुनाइए हमें तो यह मुझे लग रहा है कि दरोगा अंकल काम कर रहे हैं मत्रोगा अंकल मुक्तार अंसारी के लिए काम कर रहे हैं दूसरा मत्रोग बातचीत काहन से है कि कहा जा रहा है मैंने आपकी फुटेज देखी है यानि वीडियो फुटेज भी बना बना के उसको भेजा जा रहा है यह सब जील प्रसाशन की मर्जी से होता है या उनके अपने तंत्र काम करते हैं यही समझना चाहरा हूं आपसे जिसाटाइब करेगा जील प्रसाशन के मिली प्रसाशन को सब्सक्राइब करना चाहिए या सीधे लखनाउ से हर काम होगा अगर तो उनको करवाई करनी चाहिए पर ऐसा होता नहीं है यह उसे में अपराधिक मामलों में दर्ज करके इनको बुक करना चाहिए हमारे साथ मौझूद है देव भूसर जी यह जो माफियाओं के गैंग के नए सदस्य हैं जो अभी तक फरार है जिसमें अतावुर रहमान का नाम आ रहा है जिसमें विश्वास नेपाली का नाम आ रहा है उनकी पत्नी अपसा का भी नाम आ रहा है यह लोग ऐसे लोग है जिसमें एक साधाव है साधावुर्फ डंपी जो दुबई में रहे के आपरेट कर रहा है इन लोगों के उपर एक्शन कैसे लेंगे जो देश से बाहर जा चुके हैं देखिए उसके लिए एक तरीका है सरकार इस तरह की जो क्रिम्नस है उनको अक्तर इंडिया में टाती है उसको जो ट्रायल है उसको फिर सन्ने के लिए वजबूर करती है परतुछा तक राजितिक संदक्षन का सवाले कहते भागे क्यों भागे में आपको याद होगा हूँ कि मुक्तार असारी वो आदमी है राजेती दबदबा इसना है कि उन्होंने अपने किलाव पंचाब में पूटा हुकर्मा तर्स्राया आपने आपको जिर्वर बंद करा लिया जिससे कि यूपी में उनको ना आना पड़े और उनको इतना धर था कि मेरा विकास दूर की तर पंचाब से यूपी लाए जा रहा था तो कि इस तरह से बैबीचे कि तहीं बैबीच गारी भी कहिसी तरह ना पलड़ दी जाए तो जो तमाम इस तरह की जो अपरादी होते हैं वो पुरा उनका एक और नाइज है और इस केश में तो इसके पूरा पारिवां की प्रिक्टर सब्सक्राइब कर रहे हैं अभी जो आप वीडियो के बात कर रहे हैं उसमें तुकि इस तो साफ है अमनों को स्विकार कर लेना चाहिए हमारा तंत्र सड़ गया है गल गया है इसी सड़े गले तंत्र की कीमत पे ही ऐसे अपराधी पनफते हैं बढ़ते हैं इनको कभी राविन हुड बताया जाता है कभी कुछ बताया जाता है जबकि होता पिंडारियों का गिरो है ठक हो का गिरो है अत्यारों का गिरो है अपराधियों का गिरो है किसी के लिए ठीक रही होते हैं आपर साथ है समझना चाहता हूं क्या मुक्तारं सारी के बाद मुक्तारं सारी गैंग खत्म हो गया है कि अभी इसका ने अरूब देखने को मिलेगा राजी मिस्राजी जिस तरह से है जिद मुक्षबंतरी के पर हुआ था और हमले के मास्ट्रमाइंड मुक्तारण साही थे और उनी की सब्सक्राइब करा दी जाती है और उनको हर चीज दरोगा अंकल अभी मौजूद है उनके बेटे के करो में हो चाहिए उनके गुर्गों करूमना हो लेकिन अभी गैंख खत्म ने हुआ है उनके मरने उनको को को के निसक्रीर ताुभ रूप अदान वही है लेकिन अभी एक रिस चर्चा में साफ है कि मुक्तार की मौत के बाद भी अगर थ बिल्हाल इतना ही हमें दीजिये इजाजात बने रहे एपियन न्यूज के साथ